हनुमान जैन्ती के पावन दिवस पर आप सभी दर्शकों को हार्दिक शुब काम नाए हे राजपुरुशों मैं आपके इस भव्य स्वागत से कृतार्थ हुआ परन्तु मैं यहां किसी सेवा की अपेक्षा से नहीं आया मैं तो आप से बस कुछ मांगने आया हूँ आप जो चाहते हैं वो हम आपको प्रसन्नता से देंगे परन्तु पहले आप भीतर तो आईए अरे अरे रुकिये हनुमान हम आपको ऐसे भीतर लेकर नहीं जा सकते आप तो हमारे लिए इश्वर के समान हैं इसलिए पहले हम श्रद्धा पुर्वक आपके चरण धोएंगे आप लोग कृपिया ऐसा ना करें मैं तो मातर एक साधारन वानर हूँ हे कपीश्वर आपके चरणों में तो परम प्रताप है जिन चरणों ने स्वण लंका को ध्वस्त कर दिया वो हमारे इस तुछ राज में प्रविश्ट हुए हैं विशाल काय परवच चकना चूर हो गए आपके चरणों तले हमारा तो अत्यंत साधारन सा राज्य है तीनों लोग काप उड़ते हैं आपके चरणों की आहट से फिर हमारा निवास तो अत्यंत साधारन है यदि आप हमें अपनी सेवा का अवसर दे रहे हैं तो हमारे राज्य की सुरक्षा के लिए ही सही एक अवसर देने का कष्ट करें ग्रिपा कर हमें अपने चरण धोने के बहाने इन्हें परखने का ही अवसर दे दीजे आप दोनों राजपुरुषों को शच्छत धन्यवाद परन्तु मैं रामकाच पूर्ण किये बिना ये भुजन ग्रहन नहीं कर सकता और इस कार्य में आप दोनों ही मेरी साहेता कर सकते हैं आप अपना अश्व मुझे दान कर दीजिए जिसे मैं सही समय पर अयोध्या पहुचा सकूँ और मेरे प्रभूश्री राम उचित मुहुर्त में अश्वमेध यग्य प्रारंभ कर सकें भया कुशल हमारा अश्व चुना गया है प्रभूश्री राम के अश्वमेध यग्य के लिए अब इसके परिणाम स्वरूप हमारे नारायन पूर में सब कुशल मंगल ही होगा हे राम भक्त हम दोनों भ्राता अपने अश्व को देने के पूरू एक बारों से भोजन कराकर विदा करना चाहते हैं यदि आप हमें इतना समय दें तो हम किर्तार्थ रहेंगे आज मैं स्वयम अपने हाथों से जला कर अपने प्रिये अश्व को स्नान करवाऊंगा स्वयम गुल और चने के मिश्ण से भोजन तैयार कर अपने अश्व को प्रस्तुत करूंगा राता यह हम क्या कर रहे हैं यह हम क्या कर रहे हैं यह हमें नहीं करना चाहिए क्या हुआ कुशल और मंगल अभी तक क्यों नहीं आए मुझे देर हो रही है मुझे मुझे देखने जाना चाहिए नहीं तो मैं सुर्योदय के पूर्व अश्व प्रभू श्री राम तक कैसे पहुँचा सकूंगा यदि उन दोनों भ्राताओं को हन्मान के प्रतिय टूट श्रद्धा है तो अब तक हन्मान को अश्व के साथ लोट आना चाहिए था गुरुदेव आप निश्चिंत रहिए हनुमान अवश्य ही शीखर लोट आएंगे यदि हनुमान उन दोनों भाईयों से अश्वर नहीं ला पाया तो कई वर्षों तक यग्य का महुरत नहीं होगा और हम ये शुव अफसर खो बैठेंगे उस वानर को हम ये अश्व नहीं दे सकते वो तो मुझे कोई बहरूपिय प्रतीत होता है ये एक शलांग में समुद्र को लांगने वाले हनुमान नहीं हो सकते हाँ मुझे भी ऐसा ही प्रतीत होता है हनुमान जी ने तो आवश्यक्ता पढ़ने पर परवत उठा लिया था यदि वो चाहते तो हमारे इस अश्व को बड़ी सरलता से यहां से उठा ले जा सकते थे उन्हें हमसे मांगने की क्या आवश्यक्ता थी शतानन की सेना को हनुमान जी ने तो पूछ में लपेट कर उठा फेका था अगर वो चाहते तो इस अश्व को भी पूछ में उठा कर ले जाते प्रभू श्री राम का नाम लेकर सभी का संकट हरने वाले हनुमान जी के लिए रामकारे के लिए इस अश्व को यहां से लेकर जाना कौन सी बड़ी बात है प्रभू विश्रू के भक्तों के साथ मैं भला ऐसा कैसे कर सकता था ये तो मात्र मैं उन राक्षसों के साथ ही ऐसा कर सकता हूँ जो अधर्म के मार्ग पर चलते हैं कौन हो तुम ये क्या कह रहे हैं आप किस ने आने दिया इस वानर को यहां पर बिना अनुमती के यहां आने का दुस्ता हस कैसे किया तुमने अभी तो आपने मेरे स्वागत किया था और अभी आप मुझे पहचानने के लिए भी तैयार नहीं सैनी को पकड़ो इसे और बाहर निकालो इस बहरूपिये को सोच बदल कर आसकती को अनासकती में बदल दिया मैंने बहुत शतुर है ये वानर बहुत शतुर अभी भी अश्व को ले जाने में सफलता प्राप्त कर हमारी योजना को पूर रूप से ध्वस्त कर सकता है इसलिए प्रथम अब सर पाते ही उस अश्व के जीवन का आनित कर दो ना रहेगा बांस और ना बजेगी बांसरी अकस्मात ही इनके विचार कैसे परिवर्तित हो गए अवश्य ही ये निकुम्ब ने किया है महराज कुशल, महराज मंगल ये आपको भी ग्यात है कि मैं हनुमान ही हूँ राक्षस निकुम्ब के प्रभाव में आकर आप दोनों मुझ पर अविश्वास कर रहे हैं बस बस, बन करो अपनी ये मन गढ़ंत बाते अब और हम नहीं आने वाले तुमारी इन बातों में ये बाते मन गढ़ंत नहीं है निकुम्ब अपनी मायावी शक्ती से किसी के भी विचारों को प्रभावित कर सकता है यही है उसकी नवीन रणीती उसी ने आप दोनों के मन में मेरे प्रती अविश्वास जागरित किया है बस, बस मुझे तुम पर तनिक भी विश्वास नहीं है दूर हो जाओ मेरे दृष्टी से जैनिको, बाहर निकाल दो इस वानर को जो आगया महराज जैनिको, इस वानर को उठा के फैक दो बाहर परन्तु न्याय और धर्मी के अनुसार ही लाना होगा वो अश्वे तुम्हें हरन कर अनिथा बल पूर्वक लाया गया अश्वे यग्य के योग्य नहीं होगा मेरा विश्वास कीजिए मैं यहां युद्ध करने के लिए कदापी नहीं आया हूँ मैं कुछ नहीं सुनना चाहता सैनिको, निकाल दो इस वानर को बाहर मैं सत्य कह रहा हूँ मैं प्रभु श्री राम का सेवक हनुमान ही हूँ प्रभु के अश्वमेध यग्य के लिए आपका अश्वल लिने आया हूँ इसलिए मैं ना तो युद्ध के लिए अस्त्र उठाऊंगा और ना ही बल प्रयोग करूँगा वो चतुरवानर भले ही इन भाईयों के मस्तिस्क को मेरे प्रभाव से मुक्त करा ले परन्तु मेरे महाबली पंचासुर उस अश्व का अंत कर देंगे फिर कैसे होगा राम का अस्वमेध यग्य नहीं होगा आपका विस्तार होगा अधर्म की जय होगी बहुत संदर हो तुम आश्व किन्तु तुमारा अंत करना अवश्यक है वानर इन भाईयों को अपने बात का विश्वास दिलाए उसके पूर्वे मुझे अपना कारे करना होगा हनुमान का वेश्व बना कर हमें छलने आये हो तुम्हें ये अश्व कदाप ही नहीं मिलेगा तुम्हें यहाँ से बाहर निकालने के लिए मुझे नारायनपुर की संपूर्ण सेना का बल प्रयोग भी करना पड़े तो भी करूंगा सैनी को मैं अनायास ही दिव्य शक्तियों का प्रदर्शन नहीं करना चाहता था किन्तु प्रभू का कारिय पूर्ण करने के लिए आपको विश्वास दिलाना आवशक है कि मैं ही हनुमान हूं जए श्री राम ये वानर हमें माया से भैवीत करना चाहता है सैनी को आकि बढ़ करो इस वानर पर मैं आपको भैवीत नहीं कर रहा हूं मैं तो आपको विश्वास दिलाने के लिए ऐसा कर रहा हूं कि मैं वही हनुमान हूं जो अपना आकार बढ़ा कर संजीवनी के लिए परवत उपा कर लाया इसने तो हनुमान की भाती परवत ही उठा लिया अश्वकी ध्वनी इतने तीप्रता से क्यों हिन हिना रही है ये तीद्वकी क्युद्थ जाकी क्युदे जाना प्रवंची अ कहतं प्रवब जानत्य Congo हिल जानत्य क्युद्ध यह दानव यह दानव कहां से आ गया यह तो हमारे अश्व का अंतकर डालेगा अश्व को वहां स्थान कराना है इसलिए पवित्र जल को वहीं एकत्रित करो सुवामी यह आपका प्रथम अश्वमेग यग्या है हमारे कुल देवता सुरेदेव की कृपा से आप भी अश्वमेग यग्या संपन करने वाले राजाव में से एक हो जाएंगे आपकी कीर्ति आपके पुर्वजों की ही भाति दिग दिगन तक प्रसारित हो जाएगी राम राज्चे की स्थापना होगी किन्तु ये तो तभी संभा होगा भावी मा जब हनुमान महुरत रहते अश्व को लेकर यहां पहुँच जाए अच्छा तो और भी दानव है यहां अच्छा प्रसारित है अच्छा जो हम आप पर अविश्वास कर वैठे न जाने कैसे हमारी मती ही फिर गई थी हाँ अनुमान जी हमारे कारण प्रभु श्री राम जी की कारे को असफल मत होने दीजिए अन्यत्य इस पाप के भागी बनकर हम जी नहीं पाएंगे सूर्य उदय होने को है मुहुर्थ के लिए अधिक समय शेश नहीं है अब मुझे शेग रही इन असुनों को समाप्त करके अश्व को समय रहते अयोध्या पहुँचाना होगा अश्व के जीवन का अंतिम समय आ गया है एक साथ हिन सभी असुनों को समाप्त करना होगा अन्यत्य विलंब हो जाएगा जेश्री राम वन्देवानर नारसिम्मक अगरा हनुमान का पंच मुखे रूप प्रतीख है नाकारात्मक शप्ती दूर करने का तर्ट नारसि में सबिस्प्रूद आफर शुकरणर शाय। ऑप्क जाल दूरसिय।